तुर्ग चुले के शंक्राचार ये मेडिकल कॉलेज में हुई मौत को लेकर जम्प कर हंगामा किया गया था लगातार हंगामा कर रहे परिजनों की कलदेव शाम सुला हो गई जहां अस्पतार प्रिवंधन द्वारा व्रतक की परिजनों को तीन लाग पचास हजार का मौावजा दिया गया इसके बाद मीडिया को जानकावी देते हुए व्रतक के बेटे ने बताया कि उसके पापा की दो दिन पहले पेस्मेकर बदलने के दोरान अच्वानक मौत हो गई थी और अस्पतार प्रिवंधन सहीड दॉक्टर दिलीप रतनानी के द्वारा ऑपरेशन पूर्व जो कंसेंट लेटर लिखवाया जाता है वो नहीं लिखवाया गया वहीं डॉक्टर दिलीप रतनानी से बात की तो उन्होंने कहा कि गलती तो है लेकिन उन्होंने मीडिया के सवालों का जवाब ना देते हुए बचने की कोशिश की ये मरीज काफी सीरियस पेशेंट था इनका 15 साल पहले भी एक हार्ट का वाल बदला जा चुका था और उसके पहले भी बहुत सीरियस हालत में था ये 20-25 दिन काफी सीरियस हालत में बिताने के बाद बड़ी मुश्किल से इसकी इस कंडिशन में लाया गया कि इसका वाल बदा जा चुके उसके बाद ये वाल बदलने के बाद इनको दो-तीन साल के बाद में इनको फिर से complete heart block हुआ और उस समय इनको पर्मानेंट पेस्मेकर लगाया गया उस पर्मानेंट पेस्मेकर की अभी बैटरी खतम हो गई थी तो इस बार उनको बड़ती किया था कि बैटरी बदलने के लिए लेकिन एनफरचुनेटली यह हो गया कि इसके पहले की कुछ चीया जाता, उनका उनको पालमंमरी ईडीमा हो गया जो पता लगा कि जो जो वाल बदला गया था छोक हो गया, इसने की मृप्तियों। कल में के आहाए था उनकर पेटियUNG करना था जो की लिविविए है डार शार hamm cockroff इनकर चब जल रहा था बीर में एक दूसार में पैले है जैकर वाय था था creat कि आचे होको दोर्च रहने हैं। जो पेसमाइ पोट-दोर बव्याद रॉल्ट करते तो डोर्चे करते हैं। तो मों बुछे, ठीक है भाद महीं कर आएंगे, कम खर्च लगया, घर्टक सब चल रहा था, तो हम कहीं पे आए थे, कल भर्ती है उनको सब जाए अठीक एको आन्मक मेद उनल डोषा इबाइल तो को बन कर आया ते जो श्मक करक्ना करण है उसको बन करना के आने के बोले क्वेक्त कु अपना है तुर है कल एग बहरी एक बाजी की बाते है उंको परेशं आप शया के लिए लिए regular listening पतनी ने उनका अपरेशन करी और यूरिन को काड़ दिया तो वो लापरवाही से आज भी वारत जो है नरकी जी रही है लेकिन यहां का सासन प्रसासन नहीं जागा और आज भी इसी तरीके की घटना हुई है और यह घटना यह है कि परिवार वालों से न कोई सिगनेचर लिया गया इतना बड़ा आप्रेशन है जब कि डॉक्तर पहरे तो बाद में जब आते हैं तो बोलते हैं खतम होगा तो इस बार परिवार ने यह बोला है कि हम जब तक बॉड़ी नहीं ले जाएंगे जब तक हमारे साथ नया नहीं होगा और इस बार जो है हर बार ये व्योकूब बना के पुलिस परसासन को सामने लाके अस्पासाल प्रबंधन के और से किसी से बात हुए आप लोगों के उनको क्या करें दॉले हैं कि मैं डीन से और ये डॉक्तर ने अप्रेशन किया उससे बात करके मैं आप लोगों के गल्दी बताता हूं हम उसका इंतेजार करें